श्रोताओं नमस्कार। Akashvani Jammu के क्षेत्रीय समाचार एकांश के मासिक महिला सशक्तिकरण संबंधी कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। श्रोताओं, इस कार्यक्रम में हम आपकी मुलाकात कराते हैं उन महिलाओं से जो हट के समाज में कुछ ऐसा कर रही हैं, जो अपना नाम कर रही हैं, दूसरों के लिए काम कर रही हैं, जो काबिल ज़िक्र है। और बहुत सी महिलाओं से आपकी बात करवा भी चुके हैं, लेकिन आज जिस महिला से हम आपकी मुलाकात करा रहे हैं वो एक ऐसी महिला है जो कि एक नारी, जिसे हम ममता, बहन, बीवी, माँ और अन्य प्रेम की रूपों के साथ जोड़ के देखते हैं, लेकिन उनका प्रेम इस सबसे बढ़कर है। उनके प्यार का जो दायरा है वो इससे भी बड़ा है। वो हर जीव से प्यार करती हैं, अपने आसपास रहने वाले पशुओं से, पक्षियों से प्यार करती हैं। जी हाँ, मेरे साथ हैं आज इस कार्यक्रम में NAMRATA HAKHOO, जो कि एक animal lover हैं और सिर्फ animal lover ही नहीं, शौक से एनिमल पालती ही नहीं, बल्कि एनिमल्स की जी जान से सेवा कर रही हैं। और इन्होंने उन डॉगीज़, उन दूसरे एनिमल्स जो कि गलियों में घूमते हैं, जिनके पास कोई आश्रय नहीं है, उनके लिए आश्रय प्रदान किया है, बनाया है, उपलब्ध करवाया है। तो नम्रता, आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है।
जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मुझे यहाँ आमंत्रित किया।
जी, मैं चाहूँगा कि हमारे सुनने वाले श्रोताओं को आप अपने इस हक्कू फाउंडेशन के बारे में बताइए, क्योंकि मुझे भी सौभाग्य प्राप्त हुआ है वहाँ जाने का, और जिस तरह से आपके इर्द गिर्द 400-500 एनिमल्स जो डॉग्स हैं, उनके अलावा और भी मैंने वहाँ बकरे देखे हैं, मैंने वहाँ चीलें देखी हैं, गिलहरियाँ देखी हैं, बिल्लियाँ देखी हैं।
जी। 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 जी।
तो आप उसके बारे में बताइए कि ये क्या है और किस तरह काम करते हैं आप।
मैं आपके माध्यम से सारे लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि जो मेरा जो बैकग्राउंड है, मैं एक कश्मीरी माइग्रेंट हूँ। साल 1989 में हम, मैं, मेरा भाई छोटा और मेरे माता-पिता के साथ हम रातों रात श्रीनगर से जम्मू आए थे। जिस जगह हम चले गए उसका नाम है विलेज हक्कल। वहाँ मेरे पिताजी ने साल 1976 में एक ज़मीन का टुकड़ा ख़रीदा था कि ताकि हम जब श्रीनगर में बर्फ़बारी हो या कुछ हो तो हम जम्मू में एक दो महीना रुक पाए। मगर उस वक्त ऐसी सिचुएशन हो गई थी कि हमें जम्मू आना पड़ा, तो हम डायरेक्ट उधर ही गए जहाँ हमारी ज़मीन है। वहाँ पे अपोजिट एक घर था, उसमें हम किराएदार की तरह रहे। कुछ एक दो साल वहाँ रहे, तो उसके बाद जैसे जैसे मेरे फादर काम करते रहे तो थोड़ा थोड़ा हमने मकान बनाना शुरू कर दिया। मगर एक चीज़ मेरी जो मदर है श्रीमती उर्मिला अम्बारदार, उन्होंने देखा कि उस लोकेलिटी में जो डॉग्स थे या कोई भी जानवर था वो दस दिन के लिए हमें दिखते थे, उसके बाद दिखना बंद हो जाते थे। तो उन्होंने थोड़ा सा इसमें जांच पड़ताल की कि क्यों ऐसा हो रहा है कि जानवर हमें दिखते हैं, हम उनको खाना डालते हैं और अचानक दस दिन के बाद वो गायब हो जाते हैं। हमें पता चला कि वहाँ की जो लोकेलिटी के लोग हैं वो खासे खुश नहीं हैं, खास करके कुत्तों के साथ। वो उनको जहर दे के मार देते थे। तो मेरी माँ ने एक मुहिम शुरू की। वो मुहिम ये थी कि हम एक तो उनको खाना खिलाएंगे ही खिलाएंगे, साथ में उनका सिक्योरिटी, उनकी सेवा वो भी देखेंगे। तो बाकायदा उन्होंने साल 1993 से अपने घर में, जो हमारा थोड़ा बहुत घर बन चुका था, उधर जानवरों को रखना, उनकी सेवा करनी, उनकी तीमारदारी करनी, उनके ज़ख्मों पे मरहम लगाना, अगर कोई ज़्यादा क्रिटिकल हो तो उनको हॉस्पिटल तक ले जाना। तो ये मैंने अपने बचपन से ही देखा था, क्योंकि जब हम जम्मू आए थे तो मैं 9 साल की थी और मेरा भाई 7 साल का था। तो बचपन से ही हमने ये देखा कि हमारी मदर कितना स्ट्रगल करते थे। उन्होंने लोगों की गालियाँ सुनी हैं कि कैसे लोगों ने उनको खाना जब वो खिलाते थे जानवरों को, तो लोगों ने उसके ऊपर भी ऐतराज़ करना कि आप क्यों खिला रहे हैं, बट वो डटी रही।
ऐतराज़ करना।
और आज अब हम साल 2023 में जा रहे हैं, तो अभी तक वो वैसे ही कर रहे हैं। हमारा जो मेन ख्याल है और जो हमारा सपना है कि खास करके जम्मू और कश्मीर में हम इतना बड़ा शेल्टर बनाएं कि किसी भी जानवर को सड़क पे एक भी रात, चाहे वो गर्मी की हो चाहे वो सर्दी की हो, उसको ना बितानी पड़े। जानवर किसी भी इलाज के अभाव में वो ना मरे, भूख के अभाव में ना मरे। हमने खास कर कि ये नहीं सोचा कि खाली कुत्तों को ही करे, हर एक जानवर जो भी हमारे परमात्मा ने, ईश्वर ने इस जहां पे उसको बनाया, उसको लाइफ दी है, हम उसकी पूरी सिक्योरिटी, उसकी संरक्षण हमारे ऊपर, हमारा ये जिम्मेवारी ऊपर वाले ने ही हमारे ऊपर डाली हुई है।
जी और नम्रता जी, मैं खुद आपके इस हाउस में, शेल्टर हाउस में देख चुका हूँ।
जी।
उसमें बेशुमार, ज़्यादातर तो कुत्ते हैं, उसके अलावा मैंने वहाँ पे बकरा भी देखा है, कुछ बहुत ख़तरनाक जानवर भी देखे हैं, बंदर देखे हैं, कुछ बर्ड्स भी मैंने वहाँ पर देखे हैं।
जी। जी।
तो आप ये इंडिविजुअल लेवल पर कर रही हैं, अपने लेवल पर, या सरकार की तरफ से आपको इसके लिए कुछ मदद मिल रही है?
देखिए, हमारा इकलौता जम्मू और कश्मीर में एक प्राइवेट शेल्टर है। जो हमें लोग दान कुछ करते हैं, चाहे खाने के हिसाब से करें, चाहे पैसों के हिसाब से करें, हम वही करते हैं। अभी तक हमें सरकार से कोई माली या कुछ ऐसे करके कोई मदद मिली नहीं है, मगर हम लगातार कोशिश कर रहे हैं कि एटलीस्ट जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है वो इसमें हमारा साथ दे, ताकि हम इसको बढ़ चढ़ के और अच्छी तरह से करें। बाकी रही बात हर एक जानवर को एक ही जगह पे लाके हम उनका कैसे देखभाल कर रहे हैं, वो हम तीन लोग ही हैं, इंसानों में तीन लोग हैं, मीन्स जो जीव जंतु पक्षी पक्षी वो 450 से ऊपर हो चुके हैं।
जी।
हाँ जी। हमारा ये मेन होता है कि कोई भी, मैंने जो पहले भी आपको बोला कि जैसे किसी का इलाज के अभाव में कोई मर ना जाए, हम वेट नहीं करते हैं कि शायद हम वाइल्ड लाइफ का वेट करें, शायद हम किसी और जो इसमें एक्सपर्ट है उसका वेट करें। हम ये सोचते हैं कि हम उसको पहले अपने शेल्टर में ले लें, उसको थोड़ा सा सिक्योरिटी प्रोवाइड करें। अभी मैं आपसे एक चीज़ साझा करना चाहती हूँ। कुछ एक महीना पहले मेरे को रात को मैं ई रिक्शा में जा रही थी, तो मेरी एक रूटीन है कि घर में तो चलिए हम खाना जितना हो सकता है हम कर ही रहे हैं। बीस साल हो गए अब कि मैं हर एक पॉइंट पे जम्मू सिटी, गांधीनगर, सतवारी, जम्मू सिटी, ये सारा कवर करके हम बच्चों को खाना खिलाते हैं जो सड़क के जानवर हैं। अचानक मुझे किसी ने कॉल किया कि टाउन हॉल जो जम्मू म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का जहाँ दफ्तर है, उससे पहले ही एक मंकी सिक्स्थ फ्लोर से नीचे गिरा है और वो सर के बल गिरा है।
ज़ख्मी, जी।
और वो भी सीमेंटेड जहाँ पौड़ियाँ थी वहीं पे गिरा है। जब मैं वहाँ पहुंची तो बिल्कुल जो अच्छा खासा, मान लीजिए उस मंकी का वजन वजन ही खाली पंद्रह किलो होगा और एडल्ट मंकी था, वो इतना ठंडा हो चुका था कि खाली बस उसमें गर्दन हिल रही थी और बैठा हुआ था वो एक जगह पे। अब मैंने जो वहाँ पे जो लोग खड़े थे उनको मैंने बोला कि आप थोड़ा सा मदद करिए। उन्होंने कहा नहीं, मुझे अटैक करेगा ये, हमें अटैक करेगा। आप मान नहीं सकते, उसके ऊपर हमने बेडशीट डाली और हम उसको एक बोरी में उठा के ले गए। उसकी इतनी कंडीशन नहीं थी कि वो बेचारा अपने आप को थोड़ा सा हिला भी पाता।
जी।
मगर इसके साथ मैं आपको एक और चीज़ बताती हूँ, शायद इंसानों में वो जो हमदर्दी है वो नहीं रही, मगर जानवरों में उतनी हमदर्दी है कि हमारे को ऊपर वाली जितनी भी बिल्डिंग थी या नीचे लगभग सौ बंदर हमें देख रहे थे कि ये इसको क्या कर रहे हैं। जैसे जैसे हम उसको लेके जा रहे थे उतने ही बंदर हमारे पीछे पीछे हमें चिल्लाते हुए आ रहे थे कि इसको छोड़ दो।
ओह! जी।
हम उसको जैसे तैसे करके मैं घर लाई और हमारा एक शेड्यूल है, जैसे हम किसी को अपने दरवाजे के अंदर लाते हैं, हम एक परमात्मा से ये गुजारिश करते हैं कि इसको या तो इसके दर्द से निजात दे दो, मुक्त कर दो, या तो इसको इतना सक्षम करो कि ये यहाँ से अच्छा होके जाए।
जी।
आज की डेट में मुझे फ़ख्र है कि एक महीना हो गया, अब वो खुद बैठता है, खुद चलने की कोशिश करता है।
जी, नम्रता जी, अ, मैं आपको बताऊं कि घर में हम कोई एक जानवर अगर पालते हैं तो उसकी देखभाल करना ही एक मुसीबत बन जाती है।
जी।
I tell you, हमारे घर में अ, पिछले साल एक बिल्ली चार बच्चे जो थे वो दे के चली गई और बिल्ली हमें मिल नहीं रही थी और रात भर वो बच्चे रोते रहते थे और मैं खुद, मेरे बच्चे खुद, हम इतने परेशान थे कि उनको किस तरीके से टैकल करें। वो बच्चों के कहने पे वो ग्लव्स हम लेके आए, उनको दूध निप्पल से दें तो इतने छोटे बच्चे वो पी नहीं सकते थे। फिर एक दो एनिमल लवर्स से हमने कांटेक्ट किया, पेट शॉप से कांटेक्ट किया, फिर हम उनको सिरिंज के साथ, जो इंजेक्शन वाली सिरिंज होती है, बिल्कुल छोटे बच्चे थे, तो वो एक हफ्ता के आसपास अ, करीब इस अरसे में हमारे पास रहे, लेकिन हमारा, हम यूं कहें कि जीना मुश्किल हो चुका था।
हाँ जी। बिल्कुल।
मतलब हम अपने आप में जब झांक के देखते हैं तो हम कितने सेल्फिश हैं, अपना आराम देखते हैं, दूसरों का नहीं देखते, और कभी दूसरे के लिए काम करना पड़ जाए तो हमें एक मुसीबत लगती है या चुनौती लगती है। लेकिन आप इतने सारे बच्चों को देख रही हैं जिनमें डॉगीज़ भी हैं, बिल्लियाँ भी हैं, बकरे भी हैं, पिग भी हैं, तरह-तरह के हैं, तो आप किस तरह से इतनी एनर्जी और इतनी डिवोशन किस तरह से जुटा पाती हैं?
मैंने आपको शुरुआत में ही यही बोला था कि जो मेरी मदर है वही एक सोर्स है, फुल सोर्स हमारे पूरे घर के लिए। बचपन से ही मैंने उनमें कंपैशन देखा है कि प्यार, प्रेम भाव, चाहे वो आपका भाई बहन हो, चाहे वो आपके बड़े हो, चाहे वो कोई भी जानवर हो, जीव हो। मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी कि जैसे आमतौर पे घरों में हम चूहे देखते हैं तो लोग बड़ा ही वो तिलमिला जाते हैं। हमारे घर में एक बार एक चूहा घुस आया तो सारे लोग उसको ढूंढने की कगार में थे कि अब ये ज़्यादा तबाही मचाएगा, अंदर कुतर देगा। तो अचानक हमने उसको पकड़ लिया। तो मेरी मदर ने मुझे ये बोला कि इसको आप सेफली कहीं रिलीज़ करो। मैंने उनको बोला कि ये सुरक्षा के हिसाब से रिलीज़ करना क्या होता है? अचानक क्या हुआ कि हम उसको लेके जा रहे थे, वो खुल गया और जो हमारे घर में ऑलरेडी जो डॉग्स थे वो उनके एक के मुंह में आ गया। मेरी मदर ने उसका मुंह खोला, चूहे को लिया, चूहे को पानी के पास ले गए, उसको पानी पिलाया, उसको वो तब तक हार्ट के पास दबाते रहे, दबाते रहे, जब चूहे में थोड़ा नॉर्मल हो गया और उसको छोड़ दिया।
जी।
मैंने मदर को बोला कि ये आपने क्या किया, अंदर से हम पकड़ के ला रहे हैं और बाहर आप उसको रिहेबिलिटेट कर रहे हैं। मेरी मदर कहती जान तो इसमें भी थी, ठीक है, बस खाली अपना ये सोचना कि ये अंदर कुतर देगा, ये सब कुछ कर देगा। हमें किसी ने भी ये हक नहीं दिया है कि हम किसी की लाइफ और डेथ का डिसाइड करें।
जी।
ये ऊपर परमेश्वर ने ही दिया हुआ है, आप खाली एक ज़रिया है। जैसे आपने मुझे बोला कि हमें सोर्स क्या मिलता है, मैं बस एक ज़रिया हूँ इस धरती पे, मैं बस एक ज़रिया हूँ कि ऊपर परमेश्वर ने हमें भेजा हुआ है कि आप ये काम करिए।
जी।
जो काम मैं खुद नहीं कर सकता, आप ये काम करिए। रोज़ मैं जब सोती हूँ, मैं यही सोचती हूँ, अगर हम एक ज़रिया बनते हैं तो काफ़ी सारे लोगों के लिए भी बने, खास जानवरों के लिए खाली नहीं बने, हर एक इंसान के लिए बने जिसको हमारी ज़रूरत है।
जी, और समय तो नहीं है हम और बातें करें, लेकिन अंत में मैं चाहूँगा कि एक संदेश आप सभी सुनने वाले को। हम अपने आप को भारतीय कहते हैं, भारतीय सभ्यता जो वसुधैव कुटुंबकम की बात करती है, पूरी दुनिया के मुल्कों को एक परिवार मानती है। जब हम प्रार्थना करते हैं तो हम शांति की बात करते हैं, वनस्पति में, जीव जंतुओं में, मनुष्य में, हर एक में शांति की बात करते हैं, लेकिन जब फिर हम अपने आसपास एनिमल्स की इतनी बुरी हालत देखते हैं, तो हम बहुत ही संवेदनहीन हो जाते हैं। मन में वो इमोशन, संवेदना, करुणा भाव नहीं रहता।
जी।
तो इस चीज़ को जागृत करने की, ताकि अपने लेवल पर हर एक इंडिविजुअल अपने आसपास के जीवों की, उनके लिए हमदर्दी रखे, उनके लिए प्यार करे, अगर वो मुसीबत में है उनकी मदद करे। एक संदेश आखिर में आपसे चाहूँगा।
मैं सब जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं, मैं उनसे यही बोलूँगी कि अगर आप किसी भी जीव को किसी कष्ट में देखते हैं तो उसको देखते ना रहिए, उसके ऊपर कदम बढ़ाइए। अपना जो आजकल सारे इंटरनेट यूज़ करते हैं, उस पर खोज करिए, क्योंकि अगर आप उस जीव को उस पल बचा सकते हैं, शायद वो अगले 5 मिनट में ख़त्म हो जाए। दूसरा हो गया, अपने माँ बाप के साथ प्यार रखिए, रिस्पेक्ट रखिए। अगर जो इंसान अपने माँ बाप के साथ, खास करके माँ बाप के साथ, मैं हमेशा दोहरा के ये बोल रही हूँ कि जो इंसान अपने माँ बाप के साथ प्रेम भाव और इज्जत से रहता है, वही एक जीव की संरक्षा कर सकता है। मैं आप सब लोगों का दिल से, तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ।
जी, नम्रता जी, आप अपने इतने सारे ढेरों बच्चों को छोड़कर आई और हमारी गुजारिश पे और यहाँ पर आई और ढेर सारी जानकारी आपने सुनने वालों के साथ साझा की। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।